यह 360 android car studio है और यदि आपके प्लेयर में यह 360 panorama apps नहीं आ रहा है तो इसके लिए क्या करना है car setting पर जाना है तो इसके लिए मैं उपर से नीचे slide करता हूँ then car setting पर ok करता हूँ then system setting फैक्टी setting और यहां पर password देना है 1617 6699 then confirm पर ok करना है और यहां पर option आएगी 360 इसको untick होगा तो इसको tick कर लेना है then save option पर ok कर देना है इस पर save होने के बाद यह player restart होगी restart होने के बाद 360 panorama app app list में view होने लगेगी तो आप इस type से setting कर सकते हो झाल झाल